Star उत्सव के popular daily soap Sapna Babul ka Bidaai में चल रहा है हाई वोल्टेज ड्रामा। Sadhna ये सुनकर कि वसु अंदर घर में है, उसे बचाने के लिए अंदर चली जाती है और वहाँ देखती है कि वसु धुएं के कारण वहीं गिरी हुई है। Sadhna वसु को तो जैसे तैसे बाहर निकाल देती है, पर Sadhna खुद जल जाती है। वसु बाहर Ranvir, Ragini और Aalekh को बताती है कि Sadhna अंदर है। तब Aalekh हीरो की तरह अंदर कूद कर बेहोश हुई Sadhna को बाहर निकाल कर लाता है। कौशल्या निवास में प्रकाश चंद का मन कुछ परेशान है। दूसरी तरफ Sadhna को भी हॉस्पिटल में एडमिट करवाया जाता है। तब इंद्रजीत भी वसु को लेकर हॉस्पिटल आते हैं, जो कि शॉक्ड और जख्मी हैं। उसी समय मालती और विनीत काव्य को लेकर डॉक्टर को दिखाने लाते हैं, क्योंकि काव्य की तबीयत कुछ ठीक नहीं। जिसके बाद वहां कौशल्या और प्रकाश चंद भी आ जाते हैं। ये आपको क्या हुआ Ranvir जी? Ranvir बताता है कि Sadhna भाभी की कंडीशन बहुत सीरियस है। Ranvir के साथ दोनों Rajvansh फैमिली के पास पहुंचते हैं। हर कोई Sadhna के लिए काफ़ी परेशान है। तब वहां अवनी नवीन छुपकर ये सब देख रहे हैं। अवनी कहती है कि हमने क्या सोचा था और क्या हो गया, यहाँ तो शर्मा फैमिली भी साथ हैं। नवीन कहता है कि नहीं अवनी, हमारी प्लानिंग ऐसे फेल नहीं हो सकती, पता नहीं क्या कमी रह गई। जिसके बाद डॉक्टर बताते हैं कि Sadhna दम घुटने की वजह से बेहोश हो गई है, उनकी कंडीशन काफ़ी क्रिटिकल है, उनकी सर्जरी करना काफ़ी ज़रूरी है। Aalekh खुद को दोष देता है। वहीं वसु को वो सारी यादें याद आती हैं कि उसने Sadhna के साथ क्या किया। तब अवनी वसु से कहती है कि क्या बात है बड़ी माँ, मान गई आपको, कितनी आसानी से आपने अपने रास्ते का कांटा हटा दिया। वसु ये सब चुप होकर सुनती है और वहाँ से चली जाती है। ये बातें Aalekh सुन लेता है। हॉस्पिटल में सब वसु को ढूंढ रहे हैं पर वो कहीं नहीं मिलती। वसु हॉस्पिटल के बाहर गुमसुम बैठी है। तब एक साध्वी वसु से आके कहती हैं कि माँ की कृपा अपरंपार है, सब ठीक हो जाएगा, आपकी बहू ठीक हो जाएगी, उसे कुछ नहीं होगा। तब इंद्रजीत भी वहाँ आ जाते हैं। वसु कहती है कि हमारा एक बहुत ज़रूरी काम है। वहीं हॉस्पिटल में प्रकाश चंद कौशल्या Sadhna को लेकर बहुत दुखी हैं। कौशल्या कहती है कि मैं अपनी Sadhna के लिए निर्जला व्रत रखूंगी। तब विनीत उनके पास आता है और वो विनीत को सब बताते हैं। वहीं अवनी Aalekh से कहती है कि तुमने पता लगाने की कोशिश की कि आग कैसे लगी। तब Ranvir कहता है कि आग शॉर्ट सर्किट से लगी थी, मैंने खुद देखा था। अवनी कहती है कि Sadhna की हालत तो इतनी ख़राब है, पर बड़ी माँ वो तो सही सलामत है, शुक्र है। ये बात सबको बहुत अजीब लगती है। अवनी सोचती है कि बड़ी माँ पर झूठा इल्ज़ाम लगाने की अपनी मेहनत को मैं बेकार नहीं जाने दूंगी। वो विनीत से कहती है कि जॉब के पहले दिन इतना सब कुछ होना अजीब है ना। विनीत कहता है कि सब ठीक है। जब अवनी ज़्यादा बोलती है तो विनीत कहता है कि बस कीजिए अवनी जी, आपको मेरी नौकरी की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तब अवनी नवीन वहाँ से चले जाते हैं।
Ranvir के पास इंद्रजीत का कॉल आता है और वो Aalekh को गले लगा लेता है। दूसरी तरफ इंद्रजीत और वसु उन साध्वी के साथ माँ के सिद्ध मंदिर में जाते हैं Sadhna के लिए प्रार्थना करने। हॉस्पिटल में नर्स Ragini को Sadhna के लिए मेडिसिन लाने के लिए कहती है। वहीं अवनी नवीन आपस में बात कर रहे हैं कि विनीत ने नौकरी छोड़ दी। नवीन कहता है कि क्या ज़रूरत थी तुम्हें वो घपला करने की, पर तुम्हें ही शौक चढ़ा था कि किसी को भी पकड़ लो और रखवा दो जाली नोट विनीत के बैग में। यही एक तरीका था जिससे हम विनीत के लिए और प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते थे ताकि सारा दोष बड़ी माँ पर लगता रहे। ये सब Ragini सुन लेती है। नर्स Aalekh को बताती है कि Sadhna की हालत और बिगड़ गई है ब्लड लॉस की वजह से। तब Ragini Sadhna को ब्लड डोनेट करती है। दूसरी तरफ माँ के दर्शनों में रास्ते में रुकावट आती है, पर वसु Sadhna के लिए कठिन रास्ते से माँ के दर्शन के लिए जाती है। हॉस्पिटल में डॉक्टर Sadhna की सर्जरी स्टार्ट करते हैं। वसु मंदिर पहुंचती है और अपने किए की माफ़ी मांगती है कि हमें अब और कुछ नहीं चाहिए, बस हमारी Sadhna को अच्छा कर दो। जिसके बाद ही इंद्रजीत के पास Ranvir का कॉल आता है कि Sadhna का ऑपरेशन सक्सेसफुल रहा। हॉस्पिटल में आनंद भी Sadhna का हालचाल पूछने आता है, जिसके बाद आनंद वहां से जाने लगता है। तब वो फ़ोन पर किसी को इन्फॉर्मेशन देता है कि हाँ ऑपरेशन हो गया है, दो तीन दिन इंतज़ार करना पड़ेगा। बाद में Sadhna को होश आ जाता है। तब सब Sadhna से मिलने जाते हैं। Sadhna वसु के बारे में पूछना चाहती है पर कमज़ोरी में नहीं पूछ पाती। तब वसु इंद्रजीत वहां आते हैं, पर Aalekh वसु को Sadhna से नहीं मिलने देता। वसु कुछ कहना चाहती है पर Aalekh उसकी बात भी नहीं सुनता और कहता है कि आज मेरी Sadhna का जो हाल है वो सब आपकी वजह से है, आपने ऐसी घटिया चाल चली। तब Ragini कहती है कि जीजा जी आप मम्मी जी को गलत समझ रहे हैं। इंद्रजीत भी बताते हैं कि वसु बदल गई है Aalekh, वो कितनी मुश्किलों से Sadhna के लिए प्रार्थना करके आई है। वसु कहती है कि हमें बस Sadhna को प्रसाद देने दो, पर Aalekh कहता है कि पता नहीं प्रसाद के नाम पर क्या लाई हैं। जिस पर प्रकाश चंद कहते हैं कि Aalekh बाबू बड़ों से बात करने का ये कोई तरीका नहीं है। फिर भी Aalekh नहीं मानता और कहता है कि आग ने Sadhna को जला नहीं पाई तो प्रसाद में जहर मिला के ले आई। तब इंद्रजीत गुस्सा होकर बताते हैं कि वसु ने Sadhna के लिए क्या किया है। तब Aalekh वसु को अंदर जाने देता है। Sadhna सो रही है। तब वसु Sadhna से माफ़ी मांगती है और Aalekh ये सब सुन रहा है। सो गाइज, आप लोग कितने एक्साइटेड हैं आने वाले एपिसोड्स के लिए, हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को और साथ में जो bell icon है उसको भी ऑल पर करिएगा ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। Bidaai के बाकी वीडियोस आप आई बटन पर देख सकते हैं, अगर वो आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो। आप मुझे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ भी मैं काफ़ी सारे वीडियोज़ डालती रहती हूँ। अब मैं मिलती हूँ आप लोगों से अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.